तो यहाँ पे हमारे पास एक असमिका है, हमें इसका हल ज्ञात करना है और फिर इसे संख्या रेखा पर आलेखित करना है। तो चलिए इसे हल करते हैं। इसका हल करने के लिए पहले मैं इन ब्रैकेट्स को खोल देता हूँ, इन कोष्टकों को खोल देता हूँ। तो मुझे मिलेगा three minus three x is less than two x plus eight. यहाँ पे दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। अब मैं x को एक तरफ लेके आना चाहता हूँ और सारे नंबरों को अलग तरफ लेके जाना चाहता हूँ, तो मैं बाईं तरफ अपने x को ले आता हूँ। तो इसके लिए मैं लिखूंगा minus three x minus two x. तो मैंने माइनस टू एक्स कर दिया है दोनों तरफ। तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, two x plus eight minus two x, दोनों तरफ माइनस टू एक्स कर दिया। तो यहाँ पे मेरा टू एक्स और माइनस टू एक्स शून्य दे देगा मुझे, और यहाँ पे मुझे मिलेगा three minus five x is less than eight. और अब मैं सारे नंबरों को एक तरफ करने के लिए दोनों तरफ माइनस थ्री कर देता हूँ ताकि यहाँ से मेरा थ्री गायब हो जाए। तो दोनों तरफ अगर मैं थ्री को माइनस करूँ तो मुझे मिलेगा three minus five x minus three is less than eight minus three. दोनों तरफ थ्री को माइनस कर दिया तो यहाँ पे थ्री और माइनस थ्री कट जाएंगे, मुझे मिलेगा minus five x is less than eight minus three यानी फाइव। ठीक है, अब मेरे पास यहाँ पे minus five x less than five है, तो माइनस फाइव को हटाने के लिए मुझे डिवाइडेड बाई माइनस फाइव करना है, यानी कि मुझे लिखना है यहाँ पे minus five x divided by minus five. But क्योंकि मैं एक नेगेटिव नंबर से भाग कर रहा हूँ, एक नेगेटिव नंबर से डिवाइड कर रहा हूँ, तो मेरा जो चिन्ह है यहाँ पे वो उल्टा हो जाएगा। तो जो लेस देन चिन्ह था वो अब हो जाएगा ग्रेटर देन। और दूसरी तरफ भी मैं माइनस फाइव से ही भाग करूँगा तो मुझे मिलेगा five divided by minus five. तो इस तरीके से मैंने दोनों तरफ माइनस फाइव से भाग किया है इस इक्वेशन में, यहाँ पे भी माइनस फाइव, यहाँ पे भी माइनस फाइव, और क्योंकि नेगेटिव नंबर से भाग किया है तो हमारा चिन्ह यहाँ पे बदल गया है। अब मैं इसको लिख सकता हूँ x, क्योंकि माइनस फाइव कट गया, is greater than minus one. तो ये हमारा इसका हल है x greater than minus one. हमें इसको संख्या रेखा पे दर्शाना है, तो पहले हम अपनी संख्या रेखा बना लेते हैं। तो ये हमारी संख्या रेखा है। अब हमें ग्रेटर देन माइनस वन चाहिए, यानी कि क्या इस समुच्चय में, x के समुच्चय में माइनस वन आएगा? नहीं, ग्रेटर देन इक्वल टू होता तो माइनस वन आता, बट क्योंकि सिर्फ ग्रेटर देन है तो यहाँ पे माइनस वन नहीं आएगा। x minus one से बड़ा है पर माइनस वन के बराबर नहीं हो सकता, तो क्योंकि ये बराबर नहीं हो सकता तो यहाँ पे हम एक खाली गोल बनाएंगे। अगर ग्रेटर देन इक्वल टू होता तो हम एक भरा हुआ गोल बनाते, तो यहाँ पे खाली गोल बनाएंगे और ग्रेटर देन माइनस वन है तो यानी इसके आगे के सारे के सारे नंबर इसमें इंक्लूडेड है, सारे के सारे नंबर इस समुच्चय में शामिल हैं। ये हमारा हो जाएगा संख्या रेखा पे x।